हे गाइस, देखो दो बड़ी खबर जहाँ पर हमें नजर रखना है। सबसे पहले तो हम IRCTC के ऊपर डिस्कस कर लेंगे। तो यहाँ पर देख लो यस्टरडे मतलब लास्ट वर्किंग डे को यहाँ पर IRCTC में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है, लगभग पचास रुपये के आसपास। अब लोग डर चुके हैं भाई इसमें तो गिरावट देखना है, गिरावट देखने को मिली, आप क्या करें, प्रॉफिट बुक कर ले या फिर मतलब नहीं खरीदना चाहिए। तो देखो लास्ट टाइम भी मैंने आपको समझाया था और इस टाइम भी वही समझाऊंगा। दो वर्ड है, दो वर्ड। देखो अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो खरीदो, टेंशन नहीं है, लेकिन अगर आप एक ट्रेडर हो तो फंस सकते हो। याद रखो फंसने का मतलब है डायरेक्ट आपको नुकसान हो सकता है, क्योंकि IRCTC ये जो वैल्यू पे दिख रहा है ना, ये फंडामेंटली रियल वैल्यू नहीं है, ये ओवर वैल्यूड स्टॉक है, थोड़ा एक्सपेंसिव हो चुका है। समझने की कोशिश करो, अगर एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे अगर एक ट्रेडर खरीदेंगे तो भाई उनको तो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, वो तो Market से फिर बाहर हो जाएंगे, इन्वेस्टर्स को कोई तकलीफ नहीं होगा, थोड़ा बहुत नुकसान होगा, फिर उसके बाद धीरे धीरे फिर प्रॉफिट में आ जाएंगे यहाँ पर। और लास्ट वर्किंग में देखो, हाँ धीरे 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 पूरी गिरावट ही हुई है, देख सकते हैं पूरी गिरावट ही हुआ है, इसलिए यहाँ पर थोड़े बहुत लोग डरे हुए हैं। और जबकि यस्टरडे जब लास्ट वर्किंग डे में जब गिरावट हुई यहाँ पर, तो लगभग लगभग लोगों ने 22% हिस्सेदारी उठाई, 22 से 23%। हालांकि जब स्टॉक्स में 5 टू 10% की तेजी देखने को मिलती थी तो लोग केवल 15% ही डिलीवरी उठाते थे। इसके पीछे आगे पीछे का लॉजिक क्या है? लॉजिक यही है, स्टॉक थोड़ा एक्सपेंसिव था इसलिए लोग नहीं खरीद रहे थे, थोड़ा सा रुक रहे थे। और टिकर टैप ऐप में यही चीज़ आपको बताया जा रहा, जो एंट्री लेवल है ना, यहाँ पर देखोगे, देख सकते हैं एंट्री पॉइंट लगभग नॉट, यहाँ देख सकते हैं not a good time to invest, यहाँ पर देख सकते हैं stock is in overbought zone. तो स्टॉक एक ओवरबॉट जोन में आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर, सही है। और इंट्रिंसिक वैल्यू से ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। तो समझो कंपनी फंडामेंटली इतना मजबूत नहीं है कि जो लगभग जो है पाँच हज़ार रुपये पर अभी टच कर दे। याद रखो फंडामेंटली इतना मजबूत नहीं है, ये लगभग खबरों के दम पे चढ़े जा रहा है, चढ़े जा रहा है और चढ़े ही जा रहा है। और हालांकि ये कंपनी टेक्निकली अभी दिखा रही है, यहाँ पर केवल टेक्निकली दिखा रही है। कल के डेट में अगर थोड़ी बहुत गिरावट हुई तो टेक्निकली, जो टेक्निकली सपोर्ट है वो टूट भी सकता है, लेकिन फंडामेंटली नहीं टूटता। यही फर्क आपको देखने को मिला है। तो यहाँ पर ट्रेडर फंस सकते हैं लेकिन इन्वेस्टर नहीं फंसने वाले, क्योंकि IRCTC में जब लगभग मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि जब सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट की गिरावट हुई थी ना, तब लगभग मैंने आपको बताया था, पर इतनी बड़ी बड़ी गिरावट पर भी मैंने आपको बोला था खरीदने के लिए, तब तो भाई ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो लगभग उसके सामने 2-3% की गिरावट भी अगर हो जाए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। समझ रहे हो लॉजिक? बस तो ऐसे स्टॉक्स में होल्ड करना है, जितना लंबा होल्ड करोगे उतना मोटा मुनाफा देखने को मिलेगा। याद रखो कि एक इंसान दिन और रात भर नहीं रनिंग कर सकता, समझ रहे हो ना। उसको अगर 2 घंटा बोल दो पूरी ताकत के साथ दौड़ने के लिए दौड़ेगा, फिर बोलो भाई जाओ कंटिन्यू दौड़ लो, नहीं दौड़ेगा, सांस फूल जाएगा, समझो। उसी तरीके से IRCTC भी दौड़ रहा है। अब दौड़ने के बाद क्या, दौड़ने के बाद थोड़ा सा रेस्ट भी तो चाहिए ना सबको भाई, रेस्ट चाहिए कि नहीं चाहिए? हाँ चाहिए भाई। उसी तरीके से आप इसको भी थोड़ा बहुत रेस्ट दो और एडजस्ट होने का टाइम दो। जैसे कि कोई इंसान अगर बहुत ज़्यादा रनिंग कर लेता है तो वो फिर इन्वायरमेंट के साथ एडजस्ट होने की कोशिश करता है, बॉडी गर्म हो जाती है, इन्वायरमेंट ठंडा होता है, तो ये सारी चीज़ों को देखना चाहिए यहाँ पर। अब देखो sugar सेक्टर में ना एक अच्छी खबर आई है। sugar सेक्टर में ये अच्छी खबर आई है कि ज-, अब दो एक्सपोर्ट, देखो भारत देश ना sugar export करने में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है, बहुत ज़्यादा। यहाँ पर अगर इंटरनेशनल Market में अगर प्राइस बढ़ता है ना तो भारत को तो एक तरीके से मैं आपको बोलूँगा कि लॉटरी लग जाती है। और इस बार जो है फेस्टिवल सीजन में अमेरिका ने बता दिया कि लगभग जो है वहाँ पर भी sugar की मतलब डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहेगी और भी बाहर देशों में भी बहुत ज़्यादा रहेगा, तो वहाँ पर बताया गया। और देखो अभी इलेक्शन भी है, तो लगभग जो उधर साइड है ना बिहार के साइड में, तो उधर जो इलेक्शन है उसके उसके तौर पे जो गन्ने का प्राइस भी आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो चारों तरफ से तो जो एक्सपोर्ट का दाम बढ़ा है वो इंपोर्ट नहीं बोल रहा हूँ, एक्सपोर्ट का डिमांड बढ़ा है, वहाँ पर बेनिफिट देखने को मिलेगा। और जो लगभग यहाँ पर इलेक्शन के तौर पे जो है फिर गन्ने का प्राइस में इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, वो डायरेक्ट जो है कंपनियों को बेनिफिट देखने को मिलेगा। और ऐसी ऐसी कंपनी ना आजकल कुछ ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रही है। तो मैं विश्वराज sugar, मैं केवल यही नहीं बोल रहा हूँ कि विश्वराज sugar, पूरे sugar सेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ। ये तो मैं आपको एग्जांपल के तौर पे दिखा रहा हूँ। के एम sugar भी मैंने आपको पहले बताया था, हालांकि बताता नीचे हूँ, खरीदते लोग ऊपर है। तो भाई जब बताया जाता उस वीडियो पर ध्यान दिया करो, है कि नहीं है, उस वीडियो पर ध्यान दिया करो तो ज़्यादा अच्छा होगा। और देखो बहुत सारे ऐसे sugar स्टॉक है, बजाज हिंदुस्तान sugar देख लो, छोटा sugar के, और देख सकते हो ईड पैरी, ईड पैरी एक बहुत अच्छा और नंबर वन कंपनी है। तो मैं आपको बोलूँगा sugar सेक्टर पर इसी खबर पे आप नज़र रख सकते हो। लगभग ये जो Market में खबर है लगभग टेन ओ क्लॉक के आसपास आता है, और टेन ओ क्लॉक के आसपास आते आते Market जो है नाइन फिफ्टीन को ही अपना मतलब जंप हो जाता है, नाइन फिफ्टीन को ही। तो ये दो खबरों पर आप नज़र रख सकते हैं। तो और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं। जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे छोटे हैं। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। देखो एंजल अब एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स देखने को मिला। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।